नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे कर सकते हैं। और ये वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट और ज़्यादा हटके होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आप चार एग्जाम्पल देख रहे होंगे और पहला एग्जाम्पल में आपको सिखाया जाएगा बेस, यानी कि भाई साहब इसको संतुलित करा कैसे जाता है। और दूसरा आप अगर एग्जाम्पल देख रहे होंगे तो ये थोड़ा लेवल अप है, यानी कि अगर आप इसको सॉल्व कर लेते हैं, सीख लेते हैं तो आप सभी सॉल्व कर सकते हैं। ये दिल से आवाज निकल रही है भाई साहब, मजाक में नहीं लेना है। और तीसरा अगर आपने सीख लिया तो और अच्छी बात है। क्यों? देखो कठिन नहीं है, ऐसा ही है, बस देखो हम दिक्कत क्या है कि अगर होल ट्वाइस कोष्टक के बाहर लगा हो तो भाई साहब आपको दिक्कत जाती है कि तत्व कैसे गिनते हैं। मान लीजिए ऑक्सीजन यहाँ पे कितनी है, है ना, कई बच्चों को पता है, कई बच्चों को नहीं पता है। और चौथा एग्जाम्पल हमने दोनों तरफ कोष्टक लिए हैं, दिक्कत जाती है इसलिए हमने आपको सिखाया है। तो अगर आप इन चारों एग्जाम्पलों को सीख लेते हैं तो दुनिया की ऐसी कोई शक्ति नहीं है भाई साहब कि आप इन एग्जाम्पलों को सीखने के बाद दूसरे एग्जाम्पल सॉल्व ना कर पाए। अगर ना कर पाए ना तो भाई साहब आएंगे चैनल में, जो आपके मन में भड़ास हो वो उतारेंगे। बस आपसे एक ही विनती, हाथ जोड़ विनती, सौ तक गिनती, बस लास्ट तक आपको देखना है ये वीडियो। तो बिना बकवास करते हुए वीडियो को देख ही लेते हैं।
तो यहाँ पर हम पहले इसका इंट्रो देते हैं, मतलब कि देखो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है कि आप सर वैसे ही पढ़ाने लगे, आपने बहुत लंबी लंबी फेंकी और फिर वही सिखाने लगे जो सब सिखाते हैं। देखो एल एच एस और आर एच एस, देखो हम बताते हैं। मान लीजिए ये आपका एग्जाम्पल है, पहला ही उठा लेते हैं, ठीक है, एच टू ओ। तो जो इस साइड लिखा रहता है यानी कि वो लेफ्ट हैंड साइड है, और जो इस साइड लिखा रहता है वो राइट हैंड साइड यानी कि राइट तरफ लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो ये सब होता है इसको अपन कहते हैं अभिकारक। क्या कहते हैं? अभिकारक। और जो ये बनता है इसको कहते हैं उत्पाद। और भी नाम होते हैं, आप देख लीजिए। तो ये हमने क्यों बताया, बताने की जरूरत नहीं है, आपको पता है। लेकिन आप चाहे भाई साहब चाहे जितने धुरंधर हों, अगर आप किसी इंटरव्यू में जाते हैं तो आपको अपना नाम तो बताना ही पड़ेगा यार। और थोड़ा यार नाम के साथ अपना प्रोफेशनल और बताओ कि हम क्या करते रहे हैं, अब आपके सामने क्या करेंगे। तो ये करेंगे अभिकारक की जो यहाँ पे परमाणुओं की संख्या यानी कि जो तत्वों की संख्या दो हो और यहाँ पे जो बन के उत्पाद आया है उनके परमाणुओं की संख्या बराबर रहनी चाहिए, यानी कि इक्वल बैलेंस रहनी चाहिए, तभी यहाँ पे आपका समीकरण संतुलित होता है। यानी कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन की संख्या दो है इस तरफ, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन ऑक्सीजन की संख्या दो ही रहनी चाहिए, तभी आपका हल होता है। तो अब ये तो आप जान चुके, अब अपन सॉल्व करते हैं बिल्कुल अलग और डिफरेंट तरीके से। तो आपका एग्जाम्पल क्या है एक बार और लिख लेते हैं, क्या है, मजा आता है लिखने में।
H two plus O two और एच टू ओ लिख लिया। अब आपको बता दी जाए कि अगर प्लस का चिन्ह लगा हुआ है बीच में तो मान लीजिए अलग अलग है, अगर नहीं लगा हुआ है तो ये एक साथ यानी ग्रुप है, यानी कि समूह है। मान लीजिए यहाँ पे एच टू ओ लिखा हुआ है, मान लीजिए यहाँ पे एन ए सी एल भी लिखा लिखा रह सकता है, B A S O four भी लिखा रह सकता है, ठीक है। तो ये कहलाता है एक समूह, ठीक है, मतलब ये समूह ये समूह अगर अलग अलग लिखा अलग अलग लिखा हुआ है तो ये मान लीजिए समूह नहीं है। अब हमने आपको ये बकवास क्यों करवाई, अभी आपको समझ में आएगी। देखो आपको यहाँ पे हाइड्रोजन इस प्रकार से लिखा है, इसको हाइड्रोजन कहा जाता है। हाइड्रोजन की संख्या लिख लेनी है, कितनी है, दो है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऑक्सीजन की भी संख्या लिख लेनी है, कितनी है, दो है। इसी तरह से क्या करना है आपको, एच टू ओ यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या कितनी है, दो है, और हाइड्रो ऑक्सीजन की संख्या एक है, है ना, सॉरी। और यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या दो है। कैसे गिनते हैं देखो, H two O, H two यानी कि दो हाइड्रोजन, और यहाँ पे ओ केवल लगा यानी कि ऑक्सीजन एक है। यहाँ पे एक लगाया नहीं जाता, कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी कि ऑक्सीजन एक है। अगर अब बात आपको समझना है, अगर हम यहाँ पे दो लगाते हैं तो यहाँ पे केवल हाइड्रोजन बस में प्रभाव नहीं पड़ेगा, यानी कि हाइड्रोजन बस की संख्या नहीं बढ़ेगी, ऑक्सीजन की भी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि ये ग्रुप है, आप एक में धक्का मारेंगे दोनों खिसक जाएंगे। इसी प्रकार से आप एक का इसमें आगे लगाएंगे तो दोनों में संख्याएं बढ़ेंगी। इसी प्रकार अगर यहाँ पे तीन लगा दें तो यहाँ पे तीन एन ए सी एल हो जाएंगे, यानी कि तीन एन ए हो जाएंगे, तीन सी एल हो जाएंगे। इसी प्रकार से यहाँ पे भी आप समझ सकते हैं। तो ये आप समझ गए। और यहाँ पे अगर आप यहाँ पे लगाएंगे तो केवल हाइड्रोजन बस में प्रभाव पड़ेगा, और यहाँ पे भी कोई संख्या बढ़ाते हैं तो केवल ऑक्सीजन बस में प्रभाव पड़ेगा। ये चीज अगर आपने समझ ली तो भाई साहब हलवा है, आप सब कुछ सीख चुके हैं, आप धुरंधर बन चुके हैं। तो अब अपन इसको बैलेंस करते हैं। देखो यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, दो, और ऑक्सीजन की संख्या कितनी है, दो, मतलब कि हाइड्रोजन दो और ऑक्सीजन दो। और यहाँ पे देख सकते हैं कि हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन एक है, तो हाइड्रोजन तो भाई साहब बैलेंस है, लेकिन ऑक्सीजन बैलेंस नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दो है और यहाँ पे एक है, तो ऑक्सीजन बैलेंस करना है। तो मान लीजिए दो है तो आपको दो ही बढ़ाना पड़ेगा। और हमेशा आपको याद रखना है आगे की तरफ ही लिखा जाता है। अगर आप सोचें कि एच टू ओ लिखा हुआ है तो ऑक्सीजन बढ़ाना है तो यहाँ पे दो करो ना, हो जाएंगे तुरंत। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, ये तरीका नहीं अपनाया जाता, हमेशा आगे ही जो कुछ लिखना है आगे ही लिखा जाता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे दो बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार। और ये भी आपको याद रखना है कि जुड़ते नहीं है, गुणा ही होता है जो नीचे संख्या लिखी रहती है। तो गुणा करेंगे तो हाइड्रोजन हो जाएंगे आपके चार और ऑक्सीजन आपके दो रहेंगे। तो यार बात तो ये बिगड़ गई कि ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गए, देखो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गए, लेकिन हाइड्रोजन यहाँ पे चार और हाइड्रोजन यहाँ पे दो, तो हाइड्रोजन बिगड़ गए ना, तो बिगड़े नहीं है। आप यहाँ पे दो लगा दीजिए, तो आपके क्या हो जाएँगे, यहाँ पे अपन एच टू भी लिख सकते हैं। तो दो दूनी चार, तो यहाँ पे आपके चार हो जाएँगे। तो यहाँ पे भी चार और यहाँ पे भी चार, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, यानी कि बैलेंस हो चुका है। तो आपको केवल यहाँ पे दो लगाना है, क्योंकि अपन ने यहाँ पे दो लगाया और यहाँ पे अपन ने दो लगाया, तो आप यहाँ पे दो लगा सकते हैं। और ये आपका क्या हो चुका है, बैलेंस हो चुका है। तो भाई साहब अब बताइए आपको तकलीफ कहाँ गई, दिक्कत कहाँ गई। तो ये समझ में आया हो तो दूसरा लेते हैं। तो यहाँ पर आप दूसरा एग्जाम्पल देख रहे होंगे, बस आपको वैसे सॉल्व करना है जैसे अपन ने ये किया, क्योंकि ये भी तो थोड़ा ऐसा लेते हैं, बकाया आप सीख जाएँगे रफ्तार में भी। तो यहाँ पे आपके सोडियम कितना है, दो है, ये एक ग्रुप है, है ना, लिख देंगे, ग्रुप का चिन्ह लगा देंगे। और सल्फर यहाँ पे कितना है, एक है, और ऑक्सीजन यहाँ पे चार है। लेकिन ये भाई साहब एक ग्रुप है, अगर आप इसमें कोई भी आगे बढ़ाएँगे तो सब में प्रभाव पड़ेगा। और ये भी है एक प्लस, बेरियम आपका कितना है, एक है, और क्लोरीन आपके यहाँ पे दो है, लेकिन ये क्या है, एक समूह है। और यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे आपके बेरियम कितने हैं, एक है, और सल्फर आपका यहाँ पे एक है, और ऑक्सीजन आपका यहाँ पे चार है, लेकिन ये क्या है, एक समूह है। प्लस का चिन्ह लगाएँगे, और Na आपके कितने हैं, एक है, और Cl आपका कितना है, एक है। तो अब देख लीजिए क्या किसकी कमी है। देखो सोडियम यहाँ पे कितने हैं, दो हैं, तो यहाँ देख सकते हैं सोडियम एक है, तो पहली बात इसको अपन को बैलेंस करना है, चिन्ह लगा लीजिए। और सल्फर यहाँ पे एक है, तो सल्फर यहाँ पे एक है, ये तो बैलेंस है। ऑक्सीजन यहाँ पे चार है, ऑक्सीजन यहाँ पे चार है, ये बैलेंस नहीं करना है। देखेंगे बेरियम यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे भी एक है, ये भी बैलेंस है। Cl यहाँ पे दो है और यहाँ पे एक है, तो ये भी अपन को बैलेंस करना है, ठीक है। और ये एक अब ये समूह है, तो अगर दो दो की कमी है तो आप अगर इसमें दो का गुणा करेंगे तो दो आपके यहाँ पे सोडियम हो जाएँगे, कितने हो जाएँगे, दो, क्योंकि दो कम दो। और यहाँ पे भी दो का करेंगे तो दो आपके कितने हो जाएँगे, सील। हमने क्या बताया, एक का धक्का देंगे दोनों में खिसकेंगे, क्योंकि ये एक ग्रुप है। और आपका बैलेंस हो गया, क्यों, देखो अब मिलाइए, सोडियम आपके दो है ना, तो सोडियम आपके यहाँ पे दो हो चुके हैं, सल्फर एक है ही था, ऑक्सीजन आपके चार है ही है, बेरियम आपका एक है ही है, क्लोरीन आपका दो हो ही चुके हैं अब। तो अब आपको यहाँ पे दो आपने यहाँ पे लगाया, यानी कि यहाँ पे लगाना है। तो भाई साहब अब बताइए बैलेंस आपका हो गया। दो कितनी हमने आपको सरल प्रोसेस बताई, अगर आप इसको अपनाते हैं ना तो बिल्कुल दिक्कत नहीं जाएगी। और जब आपकी स्पीड बढ़ जाएगी तो ये भी लिखने की जरूरत नहीं है, आप सीधे यहाँ पे देखेंगे ये इतना है, ये इतना है, तो कितने की कमी है वहाँ पे लगा दो। तो ये अगर आप सीख चुके हो तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और आपको सिखाते हैं। तो यहाँ पर आपका ये रहा तीसरा एग्जाम्पल। अब भाई साहब दिक्कत कहाँ जाती है कि इस प्रकार के तत्वों में अगर होल ट्वाइस लगा है या थ्राइस यहाँ पे तीन भी हो सकता है, तो इन तत्वों को गिनते कैसे हैं वो आप सीख लीजिए। यहाँ पे आपका अभी क्या लिखा हुआ है, एन ओ
थ्री का होल ट्वाइस, ये अपन बताएँगे तो किस प्रकार से गिनेंगे। देखो यहाँ पे एक है, लगा नहीं है, तो दो कम दो, यानी कि नाइट्रोजन आपके यहाँ पे दो है और यहाँ पे ऑक्सीजन तीन, यानी कि और हमेशा हमने आपको क्या बताया, गुणा होता है, यानी कि ऑक्सीजन छः है। और यहाँ पे क्या लगा हुआ है, सी यू लगा हुआ है। अगर हम यहाँ पे कोई भी संख्या आगे बढ़ाते हैं तो किस प्रकार से होगा वो भी देख लीजिए। तो देखो कॉपर तो आपके दो ही रहेंगे, ठीक है, क्योंकि दो हो गए हैं। और फिर क्या होगा, दो का गुणा यहाँ पे एक में होगा, यानी कि नाइट्रोजन दो कम दो हो जाएँगे, और फिर दो का गुणा इस दो में होगा, क्यों, क्योंकि ये भी तो है, तो दो दूनी चार, यहाँ पे चार आपके नाइट्रोजन हो जाएँगे। और यहाँ पे दो का गुणा तीन में होगा ऑक्सीजन में, तो दो दो तीन छः, और छः का गुणा होगा दो में, तो आपके कितने हो जाएँगे, बारह हो जाएँगे। तो इस प्रकार से भाई साहब इनको गिना जाता है। अगर आप ये सीख चुके हैं ना, बस भाई साहब आप सबको सीख चुके हैं, तो इसको अपन क्या करते हैं, संतुलित करते हैं। तो कर लेते हैं, तो वैसे लिख लेते हैं। मैं चौथा नहीं लिखूँगा वैसे, बस इसको इसलिए लिख दे रहा हूँ, आपके मजा आता है मुझको भी लिखने में। सिल्वर आपका एक है, नाइट्रोजन आपका यहाँ पे एक है, इस वाले में लिख रहा हूँ, और ऑक्सीजन आपका यहाँ पे तीन है, लेकिन ये क्या है, एक समूह है। प्लस का चिन्ह लगाएँगे, ये वाला कॉपर आपका यहाँ पे एक ही है, ठीक है। कॉपर आपका यहाँ पे कितना है, एक है। नाइट्रोजन आपका यहाँ पे कितने हैं, दो हैं, देखो एक कम दो, और ऑक्सीजन आपके यहाँ पे कितने हैं, तीन दूनी छः है। लेकिन आपका बताइए क्या है ये, ये एक ग्रुप है। प्लस का चिन्ह लगाएँगे, सिल्वर आपके यहाँ पे कितना है, एक है। तो अब यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं सिल्वर एक, सिल्वर एक, ये संतुलित है, और नाइट्रोजन यहाँ पे एक, और नाइट्रोजन यहाँ पे दो चिन्ह लगा लीजिए, इसको अपन को संतुलित करना है, क्योंकि यहाँ पे एक और दो यानी कि एक का डिफरेंट है, इसको संतुलित करना होगा। ऑक्सीजन यहाँ पे तीन है और यहाँ पे छः, इसको भी संतुलित करना होगा, चिन्ह लगा लीजिए, यहाँ पे भी लगा लीजिए। कॉपर आपका एक है, यहाँ पे एक है, तो दो चीज आपको संतुलित करना है, ऑक्सीजन नाइट्रोजन, ऑक्सीजन नाइट्रोजन। तो यहाँ पे दिक्कत क्या है कि यहाँ पर कितने कितने हैं, यहाँ पे नाइट्रोजन एक है और यहाँ पे तीन है, और यहाँ पे नाइट्रोजन दो है और यहाँ पे छः है। तो अपन को क्या करेंगे अपन कि ऑक्सीजन छः करने के लिए, यहाँ पे क्योंकि छः है और यहाँ पे तीन है, तो यहाँ पे कहाँ पे है ये, ये रहा। अगर हम यहाँ पे दो लगा देते हैं, कितना लगा देते हैं, दो, यानी कि अगर इसमें अपन दो का गुणा कर देते हैं तो दो तीन छः, तो यहाँ पे तो आपके ऑक्सीजन तो यहाँ पे आपके छः हो जाएँगे, हो जाएँगे ना। लेकिन नाइट्रोजन आपके यहाँ पे कितने हो जाएँगे, दो हो जाएँगे, हो जाएँगे ना दो। देखो दो का गुणा होगा ना इसमें, और सिल्वर आपके कितने हो जाएँगे, दो हो जाएँगे।
हो जाएंगे ना। तो आपके ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गए हैं और आपका नाइट्रोजन भी बैलेंस हो गया है, लेकिन सिल्वर बिगड़ गया क्योंकि सिल्वर यहाँ पे एक है। तो यहाँ पे अपन दो का गुणा कर देंगे ना, तो ये भी आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो अपन ने कहाँ कहाँ बढ़ाया, यहाँ पे दो बढ़ाया तो यहाँ पे दो लगा दीजिए। तो अब एक बार चेक कर लीजिए कि ये संतुलित है कि नहीं है। यहाँ देख सकते हैं दो सिल्वर, दो सिल्वर है यहाँ पे, ठीक है। नाइट्रोजन यहाँ पे दो, यहाँ पे भी दो है। ऑक्सीजन यहाँ पे आपके कितने हैं, छः हैं, यहाँ पर भी आपके छः हैं। कॉपर यहाँ पे एक है, यहाँ पे भी एक है। यहाँ पे चेक कर लीजिए, दो एजी, दो एजी, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, तीन दूनी छः ऑक्सीजन, तीन दूनी छः ऑक्सीजन, कॉपर एक, कॉपर एक ही है, एक एक, ठीक है। सब आपका संतुलित हो चुका है। अगर आप ये भी सीख गए हो तो अपन को नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पे दोनों तरफ फोल्ट वाइज, देखो दिक्कत नहीं लेना है, बस वैसे ही आप लिख लीजिए एक बार। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, एक है। नाइट्रोजन कितना है, एक है। ऑक्सीजन कितना है, तीन है। लेकिन हमने आपको क्या बताया, ये एक ग्रुप है, है कि नहीं। प्लस का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पे आपका कैल्शियम, सी ए को कैल्शियम कहा जाता है, यार इतना तो पता होगा ही होगा, मजाक नहीं करना चाहिए ज़्यादा। ऑक्सीजन कितना है, दो है। तो गिनना आपको आना चाहिए, मैं बता चुका हूँ। और यहाँ पे भी हाइड्रोजन भी आपके दो हैं, ऐसा लगाएंगे। कैल्शियम आपका यहाँ पे एक है। नाइट्रोजन आप बताइए जल्दी से, दो है। ऑक्सीजन बताइए, तीन दूनी छः है। प्लस का चिन्ह लगाएंगे। हाइड्रोजन यहाँ पे कितना है, ये एक, लेकिन ये एक समूह है, ये भी एक समूह है। और हाइड्रोजन आपके यहाँ पे दो है और ऑक्सीजन यहाँ पे आपका एक है, लेकिन ये समूह है। अब देख लीजिए संतुलित क्या करना है। हाइड्रोजन यहाँ पे एक और दो, कितने हो गए, तीन। तीन हाइड्रोजन है इस तरफ, इस तरफ कितने हैं हाइड्रोजन, दो, हाँ केवल दो ही हैं। तो पहले तो आपको हाइड्रोजन बैलेंस करना है, ठीक है, चिन्ह लगा लेते हैं। नाइट्रोजन यहाँ पे एक है, देख लेते हैं और कहीं तो है नहीं है। नाइट्रोजन यहाँ पे दो है, तो इसको भी अपन को संतुलित करना है, ठीक है। ऑक्सीजन यहाँ पे तीन है और तीन दो पाँच हैं, और यहाँ पे आपके छः और सात हैं, ये भी आपको सभी संतुलित करना है आखिरकार। तो कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको देखो हाइड्रोजन एक और तीन है यहाँ पे हाइड्रोजन, और यहाँ पे कितनी है, दो है। तो पहले अपन इसको संतुलित कर लेते हैं। देखो दो और तीन, और यहाँ पे केवल हाइड्रोजन दो है, तो हाइड्रोजन को अपन संतुलित कर लेते हैं। तो अगर अपन इसमें दो का गुणा कर देते हैं, किसका, दो का, तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन हो जाएंगे आपके, क्या हो जाएंगे, दो हाइड्रोजन हो जाएंगे और दो नाइट्रोजन हो जाएंगे। तो दो नाइट्रोजन हो जाएंगे तो आपका नाइट्रोजन भी यहाँ पे बैलेंस हो जाएगा। और दो ती, हाँ यहाँ पे दो ती छः और छः ऑक्सीजन, लेकिन एक की कमी पड़ रही है वो भी हो जाएगी। यहाँ काय की कमी, देखो तीन दूनी छः हो जाएंगे और छः दो आठ, और यहाँ पे भी छः और एक सात, यहाँ पे अपन दो लगा देंगे वो हो जाएगा। देखो अपन यहाँ पे पहले दो लगाया, देखो दो लगा देते हैं तो आपका यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ पे आप कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, ठीक है। नाइट्रोजन आपके कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। और यहाँ पे आपके ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे, छः हो जाएंगे, ठीक है। ये करने से तो आपका बिगड़ क्या गया, ऑक्सीजन नहीं आ रहा, देखो छः आ रहा ना ऑक्सीजन, यहाँ पे छः और एक सात है। तो अगर हम यहाँ पे दो का गुणा कर देते हैं, किसका, यहाँ पे अपन क्या कर देते हैं, दो का गुणा कर देते हैं। यहाँ पे अपन ने दो लिख दिया है, देखो देख सकते हैं ये रहा, दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा जूम आउट ज़्यादा हो गया है, ये देखो, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद यहाँ पे अगर अपन दो लगाएंगे तो यहाँ पे हाइड्रोजन आपके यहाँ पे चार हो जाएंगे और ऑक्सीजन आपके यहाँ पे कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, ठीक है। तो हाइड्रोजन आपके यहाँ पे कितने हो गए, चार, और यहाँ पे भी आपके कितने हो जाएंगे, चार, क्योंकि यहाँ पे दो और ये दो है ना, दो और दो चार हो गए ना। और अब यहाँ पे अब देख लेते हैं क्या क्या अलग है। देखो हाइड्रोजन दो जे हैं और दो जे चार, हाइड्रोजन यहाँ पे भी चार है, नाइट्रोजन यहाँ पे दो, नाइट्रोजन यहाँ पे दो, ऑक्सीजन कितने हैं, छः हो गए हैं यहाँ पे, और छः दो आठ, तो यहाँ पे छः और छः दो आठ, ये भी ऑक्सीजन भी हो गया। कैल्शियम यहाँ पे एक, कैल्शियम यहाँ पे एक, और ऑक्सीजन हो ही चुका, हाइड्रोजन हो ही चुका, तो सब भाई सब बैलेंस हो चुके हैं। अपन ने यहाँ पे दो लगाया तो यहाँ पे भी अपन दो लगा देंगे और ये आपका हो चुका है बैलेंस। एक बार और देख लेते हैं, दो हाइड्रोजन और दो हाइड्रोजन यानी कि चार हाइड्रोजन, तो यहाँ पे आपके चार हाइड्रोजन हैं, दो दूनी चार। अब देख सकते हैं नाइट्रोजन यहाँ पे दो हो गए हैं यहाँ पे, है ना, दो, तो दो नाइट्रोजन आपके हैं, देख सकते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हैं, तीन दूनी छः और छः दो आठ, तो यहाँ देख सकते हैं दो आपके ये रहे और छः आपके ये रहे, तो आठ हो गए। कैल्शियम आप देख सकते हैं एक ही है और ये आपका बैलेंस हो ही चुका। तो अब भाई साहब ये वीडियो हो चुकी है अठारह मिनट की, और बाकी में ही अगर आपको समझ में आया हो वीडियो तो वीडियो को भाई साहब लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो अपने चैनल में अपलोड करते रहते हैं। मिलते हैं दोस्तों, अब यार बार बार थोड़ी ना बोलना है, बाय।